ओम शांति। बाप दादा बोले, मीठे बच्चे, सत्य बाप सचखंड स्थापन करते हैं। तुम अभी बाप के पास आए हो, किस लिए? नर से नारायण बनने की सच्ची सच्ची नॉलेज सुनने। प्रश्न है, तुम बच्चों को अपने गृहस्थ व्यवहार में बहुत बहुत संभाल कर चलना है, क्यों? उत्तर, क्योंकि तुम्हारी गतमत सबसे न्यारी है, तुम्हारा ज्ञान गुप्त है, इसलिए विशाल बुद्धि बन सबसे तोड़ निभाना है। अंदर में समझना है हम सब भाई भाई है व भाई बहन है, बाकी ऐसे नहीं स्त्री पति को कहे तुम मेरे भाई हो, इससे सुनने वाले कहेंगे इनको आज क्या हुआ है। युक्ति से चलना है। ओम शांति। रूहानी बाप बैठ बच्चों को समझाते हैं, रूहानी अक्षर न कहे सिर्फ बाप कहे तो भी अंडरस्टूड है ये रूहानी बाप है। बाप बैठ बच्चों को समझाते हैं, सब अपने को भाई भाई तो कहते ही हो, तो बाप बैठ समझाते हैं, सबको नहीं समझाते होंगे। गीता में भी लिखा हुआ है भगवानो वाच्य, किसके प्रति? भगवान के है सब बच्चे, वह भगवान बाप है, तो भगवान के बच्चे सब ब्रदर्स हो गए। भगवान ने ही समझाया होगा, राजयोग सिखाया होगा। अभी तुम्हारी बुद्धि का ताला खुला हुआ है, तुम्हारे सिवाय ऐसी ख्यालात और कोई की चल न सके।
जिन जिन को संदेश मिलता जाएगा वो स्कूल में आते जाएंगे, पढ़ते जाएंगे, समझेंगे। अच्छा प्रदर्शनी तो देखें, अब जाकर ज्यादा सुनेंगे। पहले पहले मुख्य बात है ज्ञान सागर पतित पावन, गीता ज्ञानदाता शिव भगवान वाच्य। उनको यह पता पड़े कि इन्हों को सिखलाने वाला, समझाने वाला कौन है। वो सुप्रीम सोल ज्ञान सागर निराकार है, वो है ही ट्रुथ, वो सत्य ही बताएगा, फिर उसमें कोई प्रश्न उठ ही नहीं सकता। तुमने सब छोड़ दिया ट्रुथ के ऊपर, तो पहले पहले इस पर समझाना है। हमको परमपिता परमात्मा ब्रह्मा द्वारा राजयोग सिखलाते हैं। यह राजाई पद है जिसको निश्चय हो जाएगा कि जो सभी का बाप है वो परलौकिक बाप बैठ समझाती है, वही सबसे बड़ी अथॉरिटी है। तो दूसरा कोई प्रश्न फिर उठ ही नहीं सकता। वह है पतित पावन। वो जब यहाँ आते हैं तो जरूर अपने टाइम पर आते होंगे। तुम देखते भी हो ये वही महाभारत की लड़ाई है। विनाश के बाद वायरलेस दुनिया होनी है। ये मनुष्य जानते नहीं कि भारत ही वाइसलेस था, बुद्धि चलती नहीं। गोदरेज का ताला लगा हुआ है, उसकी चाबी उनके बाप के पास ही है। इसलिए यह किसको पता नहीं है कि तुमको पढ़ाने वाला कौन है। दादा समझ लेते हैं, तब टीका करते हैं, कुछ बोलते हैं। इसलिए पहले पहले ये समझाओ, इसमें लिखा है शिव भगवानो वाच्य, तो है ही ट्रुथ, बाप है ही नॉलेजफुल। सृष्टि के आदि मध्य अंत का राज समझाते हैं। यह शिक्षा अभी तुमको उस सब बेहद के बाप से मिलती है। वही सृष्टि का रचता है, पतित सृष्टि को पावन बनाने वाला है। तो पहले पहले बाप का ही परिचय देना है। उस परमपिता परमात्मा से आपका क्या संबंध है? वह नर से नारायण बनने की सच्ची नॉलेज देते हैं। बच्चे जानते हैं बाप सत्य है, जो बाप ही सचखंड बनाते हैं। यहाँ तुमको आए ही हो नर से नारायण बनने। बैरिस्टर के पास जाएँगे तो समझेंगे हम बैरिस्टर बनने आए हैं। अभी तुमको निश्चय है हमको भगवान पढ़ाते हैं। कई निश्चय करते भी है, फिर संशय बुद्धि भी हो जाते हैं। तो उनको सब कहते हैं तुम तो कहते थे हमें भगवान पढ़ाते हैं, फिर भगवान को क्यों छोड़ कर आए हो? संशय आने से ही भागंती हो जाते हैं। कोई न कोई विक्रम करते हैं जरूर। भगवानों वाच्य है, काम महाशत्रु है, उन पर जीत पाने से ही जगत जीत बनेंगे। जो पावन बनेंगे वही पावन दुनिया में जाएँगे। यहाँ तो है ही राजयोग की बात जो तुम जाकर राजाई करेंगे। बाकी जो आत्माएँ हैं वो अपना हिसाब किताब चुकतू कर और वापस चले जाएँगे। यह अब क्यामत का समय है। अब यह बुद्धि कहती है सत्य की स्थापना जरूर होनी है। पावन दुनिया सत्य को कहा जाता है। बाकी सब मुक्ति धाम में चले जाएँगे। उनको फिर अपना पार्ट रिपीट करना है। तुम भी अपना पुरुषार्थ करते रहते हो। पावन बन और पावन दुनिया का मालिक बनने के लिए मालिक तो अपने को समझेंगे ना, प्रजा भी मालिक है। अभी प्रजा भी कहती है ना हमारा भारत, तुम समझते हो अभी सब नरकवासी है। अभी हम स्वर्गवासी बनने के लिए राजयोग सीख रहे हैं। सब तो स्वर्गवासी नहीं बनेंगे। बाप कहते हैं जब भक्ति मार्ग पूरा होगा तब ही मैं आऊंगा।
मुझे ही आकर सब भक्तों को भक्ति का फल देना है। मेजॉरिटी तो भक्तों की है ना। सब पुकारते रहते हैं हे गॉड फादर, भक्तों के मुख से ओ गॉड फादर, हे भगवान, ये जरूर निकलेगा। अब भक्ति और ज्ञान में अंतर तो है ना। तुम्हारे मुख से कभी हे ईश्वर, हे भगवान नहीं निकलेगा। मनुष्यों को तो ये आधा कल्प की प्रैक्टिस पड़ी हुई है। तुम जानते हो वो तो हमारा बाप है। बाप से तुमको तो वर्षा लेना है। पहले तो यह निश्चय हो कि हम बाप से वर्षा लेते हैं। बाप बच्चों को वर्षा लेने के अधिकारी बनाते हैं। यह तो सच्चा बाप है ना। बाप जानते हैं हमने जिन बच्चों को ज्ञान अमृत पिलाकर ज्ञान चिता पर बिठाकर विश्व का मालिक देवता बनाया था, वही काम चिता पर बैठ भस्मीभूत हो गए। अब मैं फिर जाकर ज्ञान चिता पर बिठाए घोर नींद से जगाए स्वर्ग में ले जाता हूँ। बाप ने समझाया है तुम आत्माएं वहाँ शांति धाम और सुख धाम में रहते हो। सुख धाम को कहा जाता है वाइसलेस वर्ल्ड, संपूर्ण निर्विकारी। वहाँ देवताएं रहते हैं और वो है स्वीट होम, आत्माओं का घर। सभी एक्टर्स उस शांति धाम से आते हैं यहाँ पाठ बजाने। हम आत्माएं यहाँ की रहवासी नहीं है, वो एक्टर्स यहाँ के रहवासी होते हैं। सिर्फ घर से आकर ड्रेस बदली कर पाठ बजाते हैं। तुम तो समझते हो हमारा घर शांति धाम है।
जहाँ हम फिर वापस जाते हैं। जब सभी एक्टर्स स्टेज पर आ जाते हैं, तभी बाप आकर सबको ले जाएँगे। इसलिए उनको लिबरेटर गाइड भी कहा जाता है। दुख हरता सुख करता है तो इतनी सारी मनुष्य कहाँ जाएँगे? विचार तो करो, पतित पावन को बुलाते हैं किस लिए? अपने मौत के लिए। दुख की दुनिया में रहने चाहते नहीं है, इसलिए कहते हैं घर ले चलो। ये सब है मुक्ति को ही मानने वाले। भारत का प्राचीन योग भी कितना मशहूर है, विदेश में भी जाते हैं प्राचीन योग सिखलाने। क्रिश्चियंस में बहुत है जो सन्यासियों का मान रखते हैं। गेरू कफनी के जो पैरवेश है वो है हठ योग की। तुमको तो घर बार छोड़ना नहीं है, न कोई सफेद कपड़े का बंधन है, परंतु सफेद अच्छा है। तुम भट्टी में रहे हो तो ड्रेस भी यह हो गई है। मनुष्य मरते हैं तो सफेद चादर डालते हैं, तो पहले कोई को भी बाप का परिचय देना है। दो बाप है। ये बातें समझने में थोड़ा टाइम जरूर लगता है। प्रदर्शनी में इतना समझा नहीं सकेंगे। सतयुग में एक बाप, इस समय तुमको तीन बाप है, क्योंकि भगवान आते हैं प्रजापिता ब्रह्मा के तन में, वो भी तो बाप है सबका। अच्छा, अब तीनों बाप में ऊंच वर्षा किसका? निराकार बाप वर्षा कैसे दे? फिर वो देते हैं ब्रह्मा के द्वारा, ब्रह्मा द्वारा स्थापना करते हैं। इस चित्र पर तुम बहुत अच्छी रीत समझा सकते हो। शिव बाबा है।
फिर यह प्रजापिता ब्रह्मा है, आदि देव आदि देवी, ये है ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर। बाप कहते हैं मुझ शिव को ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर नहीं कहेंगे, मैं सबका बाप हूँ। ये है प्रजापिता ब्रह्मा। तुम हो गए सब भाई बहन, आपस में क्रिमिनल असॉल्ट कर नहीं सकते। अगर दोनों की आपस में विकार की दृष्टि खींचती है तो फिर गिर पड़ते हैं, बाप को भूल जाते हैं। बाप कहते हैं तुम हमारा बच्चा बन काला मुंह करते हो। बेहद का बाप बच्चों को समझाते हैं, तुमको तो यह नशा चढ़ा हुआ है, जानते हो गृहस्थ व्यवहार में भी रहना है, लौकिक संबंधियों को भी मुंह देना है। लौकिक बाप को तुम बाप कहेंगे ना, उनको तो तुम भाई नहीं कह सकते। ऑर्डिनरी वे में बाप को बाप ही कहेंगे। बुद्धि में है ये हमारा लौकिक बाप है। ज्ञान तो है ना, ये ज्ञान बड़ा विचित्र है। आजकल करके नाम भी ले लेते हैं, परंतु कोई विजिटर आज बाहर के आदमी के सामने भाई कह दो तो वो समझेंगे इनका माथा खराब हुआ है। इसमें बड़ी युक्ति चाहिए। तुम्हारा गुप्त ज्ञान है, गुप्त संबंध है। अक्सर करके स्त्रियां पति का नाम नहीं लेती है, पति स्त्री का नाम ले सकते हैं। इसमें बड़ी युक्ति से चलना है। लौकिक से भी तोड़ निभाना है। बुद्धि चली जानी चाहिए ऊपर। हम बाप से अभी वर्षा ले रहे हैं, बाकी चाचे को चाचा, बाप को बाप कहना पड़ेगा। जो ब्रह्मा कुमार कुमारी नहीं बने हैं वो भाई बहन नहीं समझेंगे। जो ब्रह्मा कुमारी बने हैं वही इन बातों को समझेंगे। बाहर वाले तो पहले ही चमकेंगे।
इसमें समझने की बुद्धि अच्छी चाहिए। बाप तो बच्चों को विशाल बुद्धि बनाते हैं। तुम पहले हद के बुद्धि में थे, अभी बुद्धि चली जाती है बेहद में। वह हमारा बेहद का बाप, यह सब हमारे भाई बहन है। लेकिन घर में सासू ही कहेंगी ना, बहन थोड़े ही कहेंगी। घर में रहते बड़ी युक्ति से चलना है, नहीं तो लोग कहेंगे ये तो पति को भाई कहती है, सासू को बहन कह देती, ये क्या है? ये ज्ञान की बातें तुम ही जानो और न जाने को। कहते हैं ना, प्रभु तेरी गत मत तुम ही जानो। अभी तुम उनके बच्चे बनते हो तो तुम्हारी गत मत तुम ही जानो। बड़ी संभाल से चलना है, कहाँ कोई मुझे नहीं। तो प्रदर्शनी में तुम बच्चों को पहले पहले यह समझाना है कि हमको पढ़ाने वाला भगवान है। अभी तुम बताओ भगवान कौन? निराकार शिव या देहधारी श्री कृष्ण? जो गीता में भगवानों वाच्य है वो शिव परमात्मा ने महावाक्य उच्चारे है या श्री कृष्ण ने? कृष्ण तो है स्वर्ग का पहला प्रिंस। ऐसे तो कह नहीं सकते कि कृष्ण जयंती सो शिव जयंती, शिव जयंती के बाद फिर कृष्ण जयंती, शिव जयंती से स्वर्ग का प्रिंस श्री कृष्ण कैसे बना, वो है समझाने की बात। शिव जयंती फिर गीता जयंती फिर पट से है कृष्ण जयंती, क्योंकि बाप राजयोग सिखलाते हैं ना। बच्चों के बुद्धि में आया है जब तक शिव परमात्मा न आवे तब तक शिव जयंती मना नहीं सकते। जब तक शिव आकर कृष्णपुरी स्थापना न करे तो कृष्ण जयंती भी कैसे मनाई जाए? कृष्ण का जन्म तो मनाते हैं परंतु समझते थोड़े ही है। कृष्ण प्रिंस था तो जरूर सतयुग में भी होगा ना।
देवी देवताओं की राजधानी होंगी तो जरूर, सिर्फ एक कृष्ण को बादशाही तो नहीं मिलेंगी ना, जरूर कृष्णपुरी होंगी ना। कहते भी है कृष्णपुरी और फिर ये है कंसपुरी। कृष्णपुरी नई दुनिया, कंसपुरी है पुरानी दुनिया। कहते हैं देवताएं और असुरों की लड़ाई लगी, देवताओं ने जीता, परंतु ऐसे तो है नहीं। कंसपुरी खत्म हुई, फिर कृष्णपुरी स्थापन हुई। कंसपुरी पुरानी दुनिया में होंगी, नई दुनिया में थोड़े ये कंस दैत आदि होंगे। यहाँ तो देखो कितने मनुष्य है, सतयुग में बहुत थोड़े हैं। यह भी तुम बच्चे समझ सकते हो। अभी तुम्हारी बुद्धि चलती है, देवताओं ने तो कोई लड़ाई की नहीं। दैवी संप्रदाय सतयुग में ही होती है, आसुरी संप्रदाय यहाँ है। बाकी न देवताओं और असुरों की लड़ाई हुई, न कौरवों और पांडवों की हुई है। अभी तुम रावण पर जीत पाते हो। बाप कहते हैं इन विकारों पर जीत पानी है तो जगत जीत बन जाएंगे, इसमें कोई लड़ना नहीं है। लड़ने का नाम ले तो हिंसक बन जाए। रावण पर जीत पानी है, परंतु नॉन वायोलेंस, सिर्फ बाप को याद करने से हमारे विक्रम विनाश होते हैं। भारत का प्राचीन राज योग मशहूर है। बाप कहते हैं मेरे साथ बुद्धि का योग लगाओ तो तुम्हारे पाप भस्म होंगे। बाप पतित पावन है तो बुद्धि योग उस बाप से लगाना है, तो तुम पतित से पावन बन जाएंगे। अभी तुम प्रैक्टिकल में उनसे योग लगा रहे हो, इसमें लड़ाई की कोई बात ही नहीं। जो अच्छी रीत पढ़ेंगे, बाप के साथ योग लगाएंगे, वही बाप से वर्षा पाएंगे।
कल पहले माफिक इस पुरानी दुनिया का विनाश भी होगा। सब हिसाब किताब चुकतू कर जाएंगे। फिर क्लास में ट्रांसफर हो नंबरवार जाकर बैठते हैं। तुम भी नंबरवार जाकर वहां राज करेंगे। कितनी समझ की बातें हैं, समझा? अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रेत मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। अब धारणा के लिए मुख्य सार। इस क्यामत के समय जब कि सत्युग की स्थापना हो रही है तो पावन जरूर बनना है। बाप और बाप के कार्य में कभी संशय नहीं उठाना है। दूसरी पॉइंट है, ज्ञान और संबंध गुप्त है, इसलिए लौकिक में बहुत युक्ति से विशाल बुद्धि बनकर चलना है। कोई ऐसे शब्द नहीं बोलने हैं जो सुनने वाले मूंझ जाए। अभी वरदान है मन मन मत परमत को समाप्त कर श्रीमत पर पदमों की कमाई जमा करने वाले पद्मा पदम भाग्यशाली भव। श्रीमत पर चलने वाले एक संकल्प भी मन मत व परमत पर नहीं कर सकते। स्थिति की स्पीड यदि तेज नहीं होती है तो जरूर कुछ न कुछ श्रीमत में मन मत या परमत मिक्स है। मन मत अर्थात अल्पज्ञ आत्मा के संस्कार अनुसार जो संकल्प उत्पन्न होता है वो स्थिति को डगमग करता है। इसलिए चेक करो और कराओ।
एक कदम भी श्रीमत के बिना न हो, तब पदमों की कमाई जमा कर पद्मा पदम भाग्यशाली बन सकेंगे। अब स्लोगन है, मन में सर्व के कल्याण की भावना बनी रहे, यही विश्व कल्याणकारी आत्मा का कर्तव्य है। समझा? ओम शांति।